अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। Welcome back to our channel. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं GNM, ANM और डिप्लोमा इन PARAMEDICAL COURSES के लिए जो ENTRANCE होगा, जो इस बार जो है मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देखें और उसके बाद इस वीडियो को भी आप ज़रूर देखें। तो उसमें हमने डिस्कस किया था ENTRANCE कब होगा, फॉर्म कब निकलेंगे और रिज़ल्ट कब आएगा उनका, और किस तरीके से जो है कौन-कौन एलिजिबल है, आर्ट्स वाले स्टूडेंट एलिजिबल हैं, साइंस वाले स्टूडेंट एलिजिबल हैं GNM ANM के लिए। तो हमने पूरा डिस्कस किया हुआ है। इससे पहले की वीडियो जो है चैनल पे अपलोड हुई है, उस पर आप वो ज़रूर देखें और उस पर आपको सारा क्लियर होगा कौन-कौन एलिजिबल होगा और कब ENTRANCE होगा, कब रिज़ल्ट उसका आ जाएगा। तो उस वीडियो के कमेंट में मुझे आ, कमेंट में आया था एक और मैसेज भी आए थे कि सिलेबस क्या रहता है GNM और ANM के लिए, अगर यहाँ ENTRANCE होगा तो सिलेबस क्या रहेगा। आ, तो इसमें जो है बहुत सारी कन्फ्यूजन है। अगर आर्ट्स वाला स्टूडेंट जो है GNM के लिए एलिजिबल है, लेकिन आ, उसको जो है सिलेबस ENTRANCE जो देना होगा उसको, उसके लिए सिलेबस क्या रहेगा, आ, क्या वो डिफरेंट रहेगा साइंस जो मेडिकल वाले स्टूडेंट है या नॉन मेडिकल वाले स्टूडेंट है या आर्ट्स वाले स्टूडेंट है, उनका डिफरेंट रहता है या सेम रहता है। तो आज हम इस वीडियो में वही डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो देखिए जो सिलेबस है GNM, ANM और PARAMEDICAL COURSES का, वो सिलेबस जो है वो एक ही है, चाहे वो आर्ट्स वाला स्टूडेंट हो, चाहे वो मेडिकल वाला हो, चाहे वो नॉन मेडिकल वाला हो, सिलेबस सेम सेम ही है। पेपर एक ही आएगा, पेपर कॉमन होगा, क्वेश्चन पेपर भी कॉमन होगा और सिलेबस भी आप सबके लिए कॉमन ही है। तो सिलेबस जो है वो फ्रेम इस तरीके से किया हुआ है जिसमें उन्होंने जो है टेंथ का सिलेबस जो है रखा हुआ है। तो टेंथ का सिलेबस अगर आपने देखा होगा, टेंथ में साइंस का सिलेबस रखा हुआ है और इंग्लिश का सिलेबस रखा हुआ है। तो हम वो पूरी पीडीएफ जो आपके साथ वो शेयर करेंगे। तो देखिए जो ये सिलेबस है ये GNM, ANM और डिप्लोमा इन PARAMEDICAL COURSES के लिए है। उसमें जो है सबसे पहले इंग्लिश की अगर हम बात करें, इंग्लिश जो है, इंग्लिश के क्वेश्चंस आएंगे, ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे उसमें से। तो प्रोनाउंस, टाइप और यूजेस उसके बेसिस पे क्वेश्चन आएंगे और वेटेज भी दी हुई है कि कितने क्वेश्चन किस टॉपिक से आएंगे। उसके बाद कंजक्शन टाइप एंड यूजेस, ये तो बिल्कुल बेसिक सा ग्रामर वगैरह का सिलेबस यहाँ दिया हुआ है। आप देख पा रहे हैं कि टोटल यहाँ ग्रामर दिया हुआ है, कोई बुक या बुक से जो है, जो है कोई या कोई किसी प्रोज या पोएम से जो है आपको सिलेबस यहाँ फ्रेम नहीं किया हुआ है। यहाँ सिर्फ जो भी ग्रामर रहता है, इंग्लिश ग्रामर टेंथ तक जो हम पढ़ते हैं, तो उस ग्रामर का सिलेबस जो है यहाँ इन्होंने जो है वो फ्रेम किया हुआ है। तो ये जो था ग्रामर का सिलेबस जो कि इंग्लिश पोर्शन में आपको पूछा जाएगा। उसके अलावा फिर फिजिक्स पोर्शन आपको पढ़ना होगा। फिजिक्स में जो है जो टेंथ बेस का होगा, टेंथ बेस फिजिक्स अगर आपने देखी होगी टेंथ में जो है मोशन भी था उसके अलावा, लेकिन मोशन जो है वहाँ पर लिमिटेड था। अलेवेंथ के कंपेयर में टेंथ और नाइन्थ का जो सिलेबस था मोशन के रिलेटेड या लाइट रिफ्लेक्शन या रिफ्रैक्शन के रिलेटेड, तो ये बहुत बेसिक था, वही बेसिक आपने इसके लिए करना है। तो अगर आप फिजिक्स का सिलेबस देखें तो फिजिक्स के लिए जो है आपको पहला यूनिट जो है इन्होंने बताया हुआ है और ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पर भी आएंगे, ट्वेंटी क्वेश्चन फिजिक्स से भी पूछे जाएंगे आपको। और लाइट रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन जो है पहला चैप्टर रखा हुआ है और उसमें से चार क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो इसमें जो है आपको जो टेंथ लेवल पे था स्फेरिकल मिरर के और वो इमेजेस वगैरह उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और दूसरे टॉपिक जो उसमें थे वो आप पूरा पढ़ लें और उसके बेसिस पे आपको आ, क्या कहते हैं क्वेश्चन पेपर जो है वो फ्रेम होगा। तो यहाँ पर जो है कुछ आप देख पा रहे हैं कि कुछ यहाँ ओनली रिलेशन बताया हुआ है और कुछ पर जो है न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बताई हुई है। तो फिजिक्स में जो है आपको न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे। उसके अलावा human eyes and the colourful world जो टेंथ में एक चैप्टर था, तो ह्यूमन आई के बारे में स्ट्रक्चर, फंक्शन और जो भी वहाँ पर उस टॉपिक में बताया हुआ था टेंथ में जितना भी था वो आपने पूरा करना है। उसके अलावा ग्लास प्रिज्म, ग्लास प्रिज्म के रिलेटेड जो है डिस्पर्शन और रिफ्रैक्शन का टॉपिक उसके रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी से concept of electricity, Ohm's law, जो बेसिक बिल्कुल हमने टेंथ में पढ़ा था तो वही आपने इस इसमें जो है तैयार करना है। उसके अलावा magnetic effect of electric current, यहाँ आप वही बेसिक टेंथ का जो है जितना भी आपने टेंथ में पढ़ा है तो उसी हिसाब से जो है आपने यहाँ तैयार करना है। ज़्यादा डीप भी नहीं जाना। जो एलेवेंथ का सिलेबस है वो या ट्वेल्थ का जो मैग्नेट मैग्नेटिज्म का सिलेबस है वो बहुत वास्ट है, तो वो उससे जो है क्वेश्चन पूछे नहीं जाएंगे, टेंथ के बेस पे जो है आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके अलावा सोर्स ऑफ एनर्जी आप देख पा रहे हैं यहाँ हर एक चैप्टर के बाद जो है आपको क्वेश्चन की वेटेज भी दी हुई है, किस चैप्टर में से कौन से चैप्टर आए, कितने क्वेश्चन आएंगे, तो यहाँ आप पूरा वो देख सकते हैं। तो सोर्स ऑफ एनर्जी से भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, renewable, non renewable, conventional sources of energy, जितने भी टॉपिक उसमें थे तो आपने वो सारा पढ़ना है। उसके अलावा केमिस्ट्री की अगर हम बात करें, केमिस्ट्री में जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है यहाँ फोर्टी होंगे, फोर्टी क्वेश्चन होंगे। और केमिकल रिएक्शन इक्वेशन जो टेंथ का एक चैप्टर था इससे जो है आपको आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, यहाँ यहाँ से भी आपको आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
Carbon and its compound eight question यहाँ से भी। उसके अलावा मेटल एंड नॉन मेटल यहाँ से भी एट क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। बिल्कुल टेंथ का जो भी सिलेबस था वो आपने प्रिपेयर करना है इसके लिए। उसके अलावा अगर हम एसिड बेस एंड साल्ट की बात करें, यहाँ पर भी आपको आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर बायो की बात करें, बायो में जो है आपको फोर्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फोर्टी क्वेश्चन में से जो चैप्टर टेंथ में थे, लाइफ प्रोसेसेस था, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन था, how do organism reproduce, ये क्वेश्चन, ये चैप्टर भी था। उसके अलावा हेरिडिटी एंड जेनेटिक्स, ये इससे भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बिल्कुल जो टेंथ में आपको टेंथ में जितने यूनिट्स थे वो आपने सारा प्रिपेयर करना है। तो और उसमें लास्ट वाला एक चैप्टर भी था और एनवायरनमेंट, वो भी आपने प्रिपेयर करना है और एनवायरनमेंट, इससे जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये था इसके रिलेटेड जो GNM, ANM और पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए जो भी अप्लाई करने वाले हैं, जब आने वाले दिनों में जो फॉर्म रिलीज़ होंगे तो उसमें जो है मैंने बताया था कि ENTRANCE होगा, मेरिट के बेस पे इस बार नहीं होगा। उन्होंने जो है ENTRANCE की डेट भी बताई हुई है और रिज़ल्ट की डेट भी बताई हुई कि कब रिज़ल्ट होगा। उसके बाद जो है आपको जो है काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा, वो फिर रिज़ल्ट के बाद की बात है। तो यहाँ पर जो है ये सिलेबस जो है मैंने कहाँ से निकाला, सिलेबस जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है 2021 के लिए जो इंफॉर्मेशन ब्रोशर रिलीज़ हुआ था उस पे जो है पहले 2021 में भी ये बताया हुआ था कि ENTRANCE होगा, तो फिर हालात अगर ठीक रहें तो उसके हिसाब से फिर कोविड का टाइम जो है, कोविड जो है बहुत केसेस आ रहे थे, फिर उन्होंने जो है फिर मेरिट बेस किया था। लेकिन पिछली बार भी ENTRANCE होने वाला था, लेकिन फिर कोविड की वजह से जो है वो फिर मेरिट बेस हुआ था। तो ये सिलेबस उस इंफॉर्मेशन ब्रोशर से मैंने कॉपी किया है और आप तक है, आप तक जो है ये पहुंचा दिया। तो यहाँ पर जो है आपको अगर हम टोटल क्वेश्चन की बात करें तो 20 क्वेश्चन इंग्लिश में से पूछे जाएंगे, 20 फिजिक्स में से, फोर्टी क्वेश्चन, फोर्टी क्वेश्चन। उसके अलावा अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो यहाँ पर भी 40 क्वेश्चन, तो 80 क्वेश्चन, 40 और 40 80। उसके अलावा अगर हम बायो की बात करें वहाँ से भी 40 क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो 80 प्लस 40 120 क्वेश्चन, 120 का टोटल क्वेश्चन जो होंगे वो 120 होंगे। तो आपने जो है 120 का पेपर होगा। उसके अलावा यहाँ नेगेटिव मार्किंग भी होती है, नेगेटिव मार्किंग का भी खास ख्याल रखें। तो नेगेटिव मार्किंग जो है वन बाई फोर रहती है JKBOPEE में जो है one by four, one by four ratio में जो है नेगेटिव मार्किंग होती है। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 है और नेगेटिव मार्किंग भी होगी, वन बाई फोर जो है नेगेटिव मार्किंग होगी और, और जो है इस बार ENTRANCE होगा, मेरिट बेस नहीं होगा। अगर किसी को ये सिलेबस चाहिए वो हमें टेलीग्राम ग्रुप पे जो है वो ज्वाइन हो जाएं, वहाँ पर जो है हमने अपलोड कर दिया है ये सिलेबस। उसके अलावा आ, मैंने अपने चैनल पे जो है बीएससी नर्सिंग का, बीएससी नर्सिंग के रिलेटेड भी और कॉस्ट kashmir के रिलेटेड भी जो है मैंने पूरा syllabus, previous year question paper, वो सारा कुछ जो है वो डिस्कस किया हुआ था। वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें अगर कोई बीएससी नर्सिंग करना चाहता है या कॉस्ट kashmir में जो है कोई एडमिशन लेना चाहता है तो वो उन वीडियो को ज़रूर देखें। और previous year question paper Telegram channel पे जो है अपलोड किए हुए हैं। और उसके अलावा अगर आप किसी को और क्वेरी होगी वो हमें मैसेज भी कर सकता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है नंबर और ईमेल दी होगी तो हमें मैसेज भी कर सकता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था सिलेबस के रिलेटेड। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले किसी अपडेट के साथ, तब तक।